है लो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल आर्म सिलिब्रिटीज पे सुशान सिंग राजपूत के महुत के बाद बॉलिवूड में नेपोटिजम की चर्चा जो रोपे है बॉलिवूड दो गुटों में बच चुका है इसमें एक्टर्स, प्रोडूसर्स, डारेक्टर्स, म्यूजिक डारेक्टर्स यहां तक की सिंगर भी शामिल हुए है और इस बैस में अभी म्यूजिक डारेक्टर ए आर रैमान का भी नाम जुड़ चुका है हाल ही में A.R. रह्मान ने कुछ चौकाने वाले बयान दिये है A.R. रह्मान का कहना है कि हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी गैंग है जो उनके बारे में हमेशा अफ़ाय खैलाती है और उन्हें इसे काम मिलने में रिक्कत होती है आपको बता दे कि दिवंगत्स अभिनेता सुशान सिंग राजपूत की आकरी फिल्म दिल मेचारा का म्यूजिक A.R. रह्मान नहीं कंपोस किया था एक इंटर्विव में रह्मान के पूछा गया कि तामिल सिनिमा की अपक्षा हिंदी सिनिमा में कम फिल्मों में काम क्यों करते है इसके जवाब में उन्होंने वताया मैं अच्छी फिल्मों में के लिए कभी मना नहीं करता लेकिन मुझे ऐसा लगता है मेरे खिलाव कोई गैंग काम कर रही है जो मेरे बारे में हमेशा गलत खबरे फैला रही है एयर रह्मान ने रेडियो मिर्ची से बातचित में कहा मैं अच्छी फिल्मों को कभी मना नहीं करता हूँ लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कोई गैंग है जो मेरे बारे में हमेशा गलत खबरे फैलाती रहती है मुके छाबडा मेरे पास आये थे और मैंने उन्हें दो गाने दो दिन में तयार करके दिये थे दिल बेचारा के डारेक्टर मुके छाबडा ने मुझसे कहा सर नजाने कितने लोगों ने कहा है कि A.R. रह्मान के पास मत जाईए उन्होंने मुझे कहानिया पर कहानिया सुनाई A.R. रह्मान ने आगे कहा मैंने मुके छाबडा की बाते सुनी और सोचा कि ठीक है अब समझ मैं आ गया कि मुझे काम क्यों नहीं मिर रहा है और अच्छी फिल्मे मेरे पास क्यों नहीं आ रही है मैं डार्क फिल्मे करता हूँ क्योंकि एक पूरा ग्रूप मेरे खिलाफ काम कर रहा है बिना सोचे समझे कि वो मेरा नुकसान कर रहा है A.R. रह्मान ने कहा लोग मुझे काम करते देखना चाते है लेकिन लोगों का एक ऐसा गैंग है जो ऐसा होने नहीं दे रहा है खेर मेरा विश्वास मेरा बाग्य में है मेरा मानना है कि सब कुछ उपर वाले के जरीए होता है इसलिए मैं अपने फिल्मों पे ही फोकस करता हूँ लेकिन आप सभी मेरे पास आ सकते है आप सभी अच्छी फिल्में बना रहे है और आपका मेरे यहां स्वागत है दोस्तो इस मामले में और अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए थांक्स पॉर वाचिंग